हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। बोर्ड परीक्षा 2024 में आपको बोर्ड परीक्षा में कॉपी कैसे लिखना है, यदि आपको कुछ भी नहीं आता तो आप कैसे लिखेंगे, कॉपी कैसे लिखें ताकि आपको पूरा नंबर मिलना चाहिए, कॉपी में कौन-कौन सी गलती आपको नहीं करना है, topper copy kaise likhte hain ताकि वो बोर्ड परीक्षा में टॉपर हो जाते हैं, चाहे वो आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हो या फिर ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हो। अगर आप बोर्ड परीक्षा 2024 में फाइनल एग्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए क्योंकि इस वीडियो से आप टॉपर जरूर बन सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को लंबा ना करते हुए शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले यदि अभी तक चैनल को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, यानी सबसे पहला यही सवाल आता है दोस्तों सारे स्टूडेंट के बीच में कि सबसे पहले हम क्या करें। ये बहुत बड़ी बात है कि करें क्या। तो दोस्तों सबसे पहले बोर्ड एग्जाम में जब आप जाएंगे तो क्वेश्चन पेपर में, क्वेश्चन पेपर में जो निर्देश दिया गया है, क्वेश्चन पेपर में आपको जो निर्देश दिया गया है, जो कहा गया है, जो दिया गया है, उसको ध्यानपूर्वक सही से आपको पहले पढ़ना है। पहला बात आपको ये जरूर याद रखना है कि जैसे ही एग्जाम हॉल में आप जाते हैं, आपके पास कॉपी क्वेश्चन पेपर आपके पास मिल जाता है, तो आपको जो निर्देश दिया गया है ना उसको आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है, क्योंकि आपको कॉपी पढ़ने का अतिरिक्त समय 10 से 15 मिनट का दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप एग्जाम हॉल में जैसे ही जाते हैं तो हड़बड़ा जाते हैं और आंसर करने लग जाते हैं, जो कि बहुत ही गलत करते हैं। ऐसा करने से आपके पास हेजिटेशन आ जाता है और जो भी क्वेश्चन आपको आता है वो भी भूल जाते हैं, सही से नहीं कर पाते हैं। तो एग्जाम हॉल में आपको जाना है और सबसे पहले आपको क्वेश्चन पेपर जो मिलेगा उसमें जो दिशा निर्देश दिया गया है उसको ध्यानपूर्वक पढ़िए, क्योंकि वहां पर आपको 10 से 15 मिनट का अतिरिक्त समय दिया गया है। तो फिर आप टाइम क्यों बर्बाद करेंगे, अपने आप में हेजिटेशन क्यों लेंगे, टेंशन क्यों लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना है। दूसरा जो बात है दोस्तों, वो सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है कि शुरुआत आपको कहाँ से और कैसे करना है। यानी छात्रों के मन में, विद्यार्थियों के मन में जो सवाल आता है कि हम आखिर शुरुआत कैसे करें, शुरुआत तो हमको कहाँ से करना है, यही चीज़ जो है ना सारे स्टूडेंट गलती कर लेते हैं और यही चीज़ नहीं समझ पाते हैं। तो मैं आपके लिए बताने आया हूँ कि शुरुआत आपको कहाँ से और कैसे करना है। जिस प्रश्न का उत्तर आपको 100% आता है, यानी जो भी प्रश्न आपको 100% आता है जिसमें कोई डाउट नहीं है, आपको अगर उस 100% उस प्रश्न का जवाब आता हो तो उसी प्रश्न से और अच्छे ढंग से आपको शुरुआत करना है। कहने का मतलब ये हुआ कि आपके पास जब प्रश्न आएगा और उसमें जो भी प्रश्न आपको 100% आता है ना, उसी प्रश्न से आपको शुरुआत करना है, उसी प्रश्न से शुरुआत करना है और अच्छे ढंग से करना है, ठीक है। अगर आप कॉपी में जो प्रश्न आपको हंड्रेड परसेंट सही से आता है, अगर उस प्रश्न को आप काट पीट कर गलत उत्तर अगर आप करते हैं तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। काट पीट करने का मतलब ये हुआ कि आपको कटिंग कुटिंग नहीं करना है, नहीं तो आपको जो है ना नंबर कट सकता है। इस बात का आप जरूर ध्यान रखेंगे कि जो परसेंट, हंड्रेड परसेंट, परसेंट नहीं, हंड्रेड परसेंट आपको सही जवाब जिस प्रश्न का आता है वहीं से आपको शुरुआत अच्छे ढंग से राइटिंग के साथ करना है, ठीक है। और दोस्तों तीसरी बात यह है कि अगर आपका हैंडराइटिंग अच्छी ना हो तो आप क्या करेंगे। आपको पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय मिल जाता है, शुरुआत आप कहाँ से करना है ये आपको पता चल जाता है, लेकिन आपका अगर हैंडराइटिंग नहीं है तो भी आपका गड़बड़ है। तो हैंडराइटिंग आपको अगर अच्छा से नहीं आता है तो आप क्या करेंगे, तो सुनिए ध्यान से समझिए। साफ-साफ और थोड़ा दूर-दूर लिखने का कोशिश करें। मैं आपको लिख करके बताऊंगा इस वीडियो में कि कैसे लिखना है, किसी भी प्रश्न का जवाब आपको कैसे देना है वो मैं आपको लिख करके यहाँ पे दिखाऊंगा। आपको अगर हैंडराइटिंग नहीं आता है तो उस प्रश्न का जो जवाब आप लिख रहे हैं जो हंड्रेड परसेंट आपको आता है तो साफ-साफ लिखना है, पहला काम। दूसरा, इसमें थोड़ा सा दूर दूर करके लिखना, लिखने का कोशिश करिए। अगर नहीं भी आता है आपको हैंडराइटिंग तो कोई बात नहीं है, लेकिन आप साफ-साफ लिखेंगे और थोड़ा सा दूर दूर लिखने का कोशिश करेंगे। एक प्रश्न पूरा हो जाने के बाद, यानी जिस प्रश्न का जवाब आप दे रहे हैं अगर वो प्रश्न का जवाब आपका पूरा हो जाता है तब क्या करेंगे, तो उसके बाद आपको एक दो लाइन जरूर गैप कर देना है, यानी छोड़ देना है। कैसे छोड़ना है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, इस वीडियो में दिखाऊंगा, ठीक है। इस बात का आप जरूर ध्यान, ध्यान में रखेंगे। देखिए आपको कैसे लिखना है दोस्तों। यहाँ पे आपको लिखा गया है कि topper kaise likhte hain. यदि आपका हैंडराइटिंग नहीं बनता है तो आप क्या करेंगे, तो ऐसे आपको साफ-साफ लिखना है। हैंडराइटिंग अगर नहीं भी बनता है तो साफ-साफ लिखना है। और साथ में देखिए दोस्तों लाइन में थोड़ा सा क्या है कि वर्ड में, यानी जो शब्द है उसमें थोड़ा सा गैप है। देखिए सारे वर्ड में थोड़ा सा गैप है, देखने में कितना सुंदर लग रहा है, अच्छा लग रहा है, है ना। टॉपर, topper kaise likhte hain, टॉपर भी ऐसा ही लिखते हैं दोस्तों। यानी जिस भी प्रश्न का जवाब उसको आता है, पहला पेज मान लीजिए टॉपर के पास आया, तो टॉपर के पास जैसे ही आ गया ये पेज और उसके पास आंसर है और उसको हंड्रेड परसेंट प्रश्न का जवाब आता है, तो प्रश्न एक लिख करके, अब मान लीजिए कि प्रश्न नंबर वो एक लिखना चाहता है जो उसको हंड्रेड परसेंट आता है टॉपर को, तो वो क्या करता है, प्रश्न एक लिख करके लिखता है समाजवाद क्या है। ये आपका क्वेश्चन ब्लैक पेन से यूज करता है, यानी दो पेन आपको यूज करना है, एक ब्लैक और एक ब्लू। ब्लैक पेन से आपको प्रश्न लिखना है, उसी के नीचे आपको उत्तर लिखने के बाद जो आपको सही ढंग से आता है वो लिखना है। जैसे समाजवाद क्या है, तो समाजवाद एक ऐसी विचारधारा है जिसने आधुनिक काल में समाज को एक नया आयाम दिया। यानी इस तरह से आपको लिखना है। अगर ऐसे लिखते हैं, हटा करके साफ साफ लिखते हैं, कट पीट कर नहीं लिखते हैं, कटिंग कुटिंग नहीं करते हैं, तब आपका नंबर बढ़ने का चांस बहुत ज़्यादा हो जाता है। टॉपर भी ऐसे ही लिखते हैं, जी हाँ। उसके बाद देखिए दोस्तों, मैंने का, क्या कहा आपको कि एक प्रश्न पूरा हो जाने के बाद एक दो लाइन जरूर गैप दे। तो देखिए यहाँ पर ये प्रश्न का जवाब पूरा हो गया तो यहाँ पर एक दो लाइन हमने गैप कर दिया, यही इसी तरह से आपको गैप करना है। टॉपर भी ऐसे ही लिखते हैं। प्रश्न संख्या मान लीजिए आपको दो आता है, एक के बाद प्रश्न संख्या कोई भी हो सकता है, तीन चार पाँच छः, जो भी आपको हंड्रेड परसेंट आता हो, ठीक है। मान लीजिए आपको एक प्रश्न सही से आता था लेकिन दो नहीं आता था, आ, सात आता है तो सात यही लिखेंगे, प्रश्न संख्या सात लिख करके तब आप आंसर देंगे, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे दो लिखा हूँ। मान लीजिए टॉपर को दो नंबर सवाल बहुत अच्छे ढंग से आता है तो इस तरह से आप प्रश्न लिख लेंगे और उसका आंसर इसी ढंग से लिखेंगे तो देखिए देखने में कितना अच्छा लगता है, ठीक है। ऐसे अगर आप लिखते हैं ना तो आपके नंबर में चार चांद लग जाएंगे, अच्छे नंबर आपके आने लगेंगे और आप भी इस बार फाइनल बोर्ड परीक्षा 2024 में टॉपर हो सकते हैं अगर ऐसे लिखते हैं तो। अगर आपका हैंडराइटिंग अच्छा ना हो तो आपको साफ सुथरा और थोड़ा दूर करके लिखना है और एक प्रश्न पूरा हो जाने के बाद एक दो लाइन आपको गैप करना है, मैंने आपको बता दिया। अब देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको इस बात पर सारे स्टूडेंट ध्यान ही नहीं देते, यानी अच्छा राइटिंग बना लिया, साफ सुथरा लिख लिया, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको ध्यान में ही नहीं रखते। मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि बोर्ड परीक्षा में आपको कॉपी कैसे लिखना है, तो बोर्ड परीक्षा में आपको कॉपी साफ-साफ लिखना है, थोड़ा दूर-दूर लिखना है, बिना कट पीट करके लिखना है और अच्छे ढंग से साफ-साफ राइटिंग के साथ लिखना है, ठीक है। यदि आपको कुछ भी नहीं आता है तो क्या करें? कुछ भी अगर नहीं आता है आपको तो प्रश्न से संबंधित, यानी जो प्रश्न आपको पूछा गया है कुछ ना कुछ जरूर लिखें, यानी उसको खाली छोड़ करके नहीं आना है। आपको अगर मान लीजिए कि जो प्रश्न का जवाब अच्छे ढंग से नहीं आता है, याद नहीं है, तो वो जो प्रश्न दिया गया है ना आपको, उस प्रश्न से रिलेटेड, उस प्रश्न से संबंधित आपको कुछ ना कुछ जरूर भर के आना है। कम से कम आपको चार से पाँच लाइन लिखना है अगर दो या तीन नंबर का है तो, अगर आपको कुछ नहीं आता है तो। लेकिन कुछ ना कुछ लिखेंगे तो उसमें आपको क्या करना है, साफ साफ लिखिए, थोड़ा दूर करके लिखना है, बिना कटिंग पीटिंग के लिखना है, अच्छे ढंग से लिखना है, ठीक है, ऐसे लिखना है। लेकिन क्या नहीं लिखना है वो ध्यान रखिए नोट में कि कोई भी गलत वर्ड, गाली, कसम वाली कोई बात ये आपको कदापि नहीं करना है। एग्जाम में आपको लिखने के बाद उसमें पैसा तो बिल्कुल भी नहीं रखना है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखेंगे, ठीक है। और दोस्तों इस वीडियो में मैंने जो आपको बताया, यदि आप टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं, अगर आप टेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं, फाइनल बोर्ड परीक्षा 2024 में एग्जाम देने वाले हैं, तो आपको कहाँ से तैयारी करना चाहिए? आपको गूगल में जाना है, गूगल में सर्च करिएगा M R Sharma target dot com, यानी कि mister Sharma target dot com. जब आप गूगल में सर्च करते हैं तो आपको यहाँ पर आने से क्या फ़ायदा मिलता है, आपको टेंथ क्लास का अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो टेंथ क्लास का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको पूरा डिटेल्स में मिल जाएगा।
वीवीआई क्वेश्चन मिल जाएगा, वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल जाएगा, चैप्टर वाइज मिलेगा, मॉडल paper मिलेगा, ऑल चीज़ यानी टेंथ क्लास का आप तैयारी कर रहे हैं तो ऑल चीज़ आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगा। ये मेरा ऑफिशियल वेबसाइट है जो आपको गूगल में जाके सर्च करना है अगर आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं तो। अगर आप ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं तो दोस्तों आपको ट्वेल्थ क्लास का जो फॉर्मेट बना हुआ है वहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। वीवीआई गेस किया गया क्वेश्चन जो है जो आपके board exam Mein आने वाले हैं वो किया गया है। उसके बाद दोस्तों बीएसईबी यानी बिहार बोर्ड, बिहार बोर्ड का जो भी न्यूज़ होता है, जो भी कोई अपडेट आता है तो आपको mister Sharma target dot com पर आकर बिहार बोर्ड का ऑल न्यूज़ अपडेट, चाहे वो रिजल्ट का हो या फिर ऑनलाइन टेस्ट देना हो, अगर आप ऑनलाइन टेस्ट भी देना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जो है ना आराम से दे सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो में मैंने जो बताने का कोशिश किया आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। इससे होगा क्या कि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूँगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।